तो hi everyone, welcome to the channel और hope so you all are doing well. So guys basically आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इंस्टेंस ऑफ ऑपरेटर। ये होता क्या है, इसका यूज क्यों करते हैं और इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से कितना इंपॉर्टेंट है। So basically guys I want to tell you that ये क्वेश्चन मेरे से पूछा गया था जेपी मॉर्गन के अंदर, तो दैट्स वाई आई थॉट कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, बिकॉज गाइस आपका एक छोटा सा बेसिक कॉन्सेप्ट आपका पूरा का पूरा इंटरव्यू ख़राब कर सकता है। गाइस मैंने पर्सनली एक चीज़ें एक्सपीरियंस किया है, आपका इंटरव्यू कितना भी अच्छा जा रहा हो और अगर एक बेसिक चीज़ें अगर आप गलत आंसर कर देते हो तो इससे पूरा आपका इंटरव्यू पे इम्पैक्ट पड़ता है। तो बेसिक फंडामेंटल्स जो होता है वो क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब सबसे पहले हम लोग इंस्टेंस ऑफ होता क्या है उसका डेफिनेशन देखेंगे एंड देन उसके की पॉइंट्स को देखेंगे एंड देन फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे कोड पे। इस वीडियो को देखने के बाद आपको प्रॉपर समझ में आ जाएगा कि इंस्टेंस ऑफ ऑपरेटर क्या होता है, क्यों क्यों यूज करते हैं, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं, ठीक है। तो instance of keyword is used in Java to check whether object is an the instance of a specific class or implementation uh, implements a particular interface. Okay, so basically क्या करते हैं हम लोग इंस्टेंस कीवर्ड जो सॉरी इंस्टेंस ऑफ जो एक ऑपरेटर है, ठीक है, इसका यूज हम लोग चेक करने के लिए करते हैं कि वेदर ऑब्जेक्ट जो है is an instance of particular class और सब क्लास और it implements an interface और नॉट. ओके, तो बेसिकली uh, ये बुलियन रिटर्न करता है, it returns true if the object of the specified type, otherwise it returns false. ठीक है, तो इसके सिंटेक्स का, तो इसका सिंटेक्स कुछ इस तरीके से होता है, मैं आपको बता देता हूँ। Object object instance of instance of and then class name, okay, class name, तो इस तरीके से सिंटेक्स होता है। नेक्स्ट गाइस अब हम लोग इसके कुछ की पॉइंट्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। टाइप चेकिंग, ठीक है, टाइप चेकिंग का मतलब क्या होता है, instance is a commonly used for type checking before casting object to prevent run time error. So basically हम लोग टाइप चेकिंग के लिए भी इंस्टेंस ऑफ का यूज करते हैं so that we can prevent the run time error. है आपका नल सेफ। नल सेफ का मतलब यहाँ पे क्या है, if the object be being check is null, instance will always return false. Okay, next है inheritance support. So it works with inheritance, an object of a sub class is considered an instance of it super class. ठीक है, तो अभी हम लोग इनहेरिटेंस का ही यूज करके एक एग्जांपल भी देखने वाले हैं। ठीक है, तो गाइज मैं ओपन कर लेता हूँ अपना इंटेलिजे आइडिया और फिर आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करता है। तो गाइज यहाँ पे मैं ऑलरेडी कोड लिख रखा हूँ, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे मेरे पास एक पेरेंट क्लास है जो कि व्हीकल है, क्लास व्हीकल, जिसमें एक सिंपल सा वर्ड मेथड है, वर्ड मूविंग, एंड सिंपली मैं इस पर प्रिंट कर रहा हूँ I am moving, and then मेरे पास एक सब क्लास है जो कि ऑडी जो कि एक्सटेंड कर रहा है व्हीकल क्लास को, ठीक है। इसमें एक सिंपल सा मेथड है जो कि सिंपली रिटर्न कर रहा है, प्रिंट कर रहा है I am Audi. उसके बाद एक और सब क्लास है जो कि BMW के नाम से, जो कि एक्सटेंड कर रहा है व्हीकल क्लास को। अब गाइज इसका ऑब्जेक्ट बनाना है, तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए यहाँ पे जो हम लोग यूज करने वाले हैं व्हीकल रेफरेंस का। तो अगर आप देखोगे तो पेरेंट्स का रेफरेंस ले रहे हैं vehicle and vehicle one and equal to new Audi. तो यहाँ पे ऑडी ऑडी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। नेक्स्ट में देखोगे तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग BMW का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, बट रेफरेंस हम लोग व्हीकल का ले रहे हैं। थर्ड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, व्हीकल थ्री ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं जो कि हमारा रेफरेंस प्लस ऑब्जेक्ट भी व्हीकल का ही पेरेंट क्लास का ही क्रिएट कर रहे हैं। अब इंस्टेंस ऑफ ऑपरेटर का क्या मतलब है, उसको क्या चेक करना है, ठीक है, कैसे चेक कर सकते हैं उस चीज़ को देखते हैं। तो गाइस यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं सिंपली रिटर्न कर रहा हूँ vehicle is a instance of Audi, ठीक है। तो अगर आप देखोगे इंस्टेंस ऑफ ऑडी, तो व्हीकल वन है, क्या इन, आ, आ, ये क्या इंस्टेंस ऑफ ऑडी है, ठीक है, तो यस, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट किसका क्रिएट कर रहे हैं, ऑडी का, it means ये रिटर्न करेगा ट्रू। अगर सेकंड में देखोगे तो vehicle one is the instance of vehicle one instance of BMW, तो क्या vehicle one is the instance of BMW, तो नहीं, नहीं ना, रेफरेंस हमारा व्हीकल का है, ऑब्जेक्ट किसका क्रिएट कर रहे हैं व्हीकल, वो सॉरी व्हीकल वन में ऑडी का, तो BMW ये रिटर्न कर, क्या कर देगा, it is not a instance of BMW, यानी it is ये फॉल्स रिटर्न कर देगा। थर्ड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे व्हीकल सॉरी व्हीकल वन में, ठीक है, यहाँ पे रेफरेंस किसका है, व्हीकल का, जो कि पेरेंट क्लास है, okay, and vehicle one dot instance of vehicle, तो ये हमारा है, ठीक है, क्योंकि हमारा जो पेरेंट क्लास है ना वो इंस्टेंस है इस पर्टिकुलर रेफरेंस का, दैट्स वाई ये क्या करेगा रिटर्न, ये रिटर्न ट्रू करेगा। सेकंड टाइम उसी तरीके से अगर आप देखोगे तो व्हीकल टू में, तो व्हीकल टू में ये किसका इंस्टेंस है, व्हीकल टू किसका इंस्टेंस है, BMW का, क्या ऑडी का है, तो नहीं। तो अगर इसका देखोगे vehicle two is the instance of Audi, तो यहाँ पे रिटर्न कर देगा फॉल्स। अगर सेकंड लाइन में अगर आप देखोगे लाइन नंबर फोर्टीन पे, तो यहाँ पे vehicle two is the instance of BMW, तो यह ये ट्रू रिटर्न कर देगा। उसी तरीके से vehicle two is the instance of vehicle, तो यस, क्योंकि पेरेंट है तो ये ट्रू रिटर्न करेगा। उसी तरीके से थर्ड अगर आप देखोगे तो थर्ड में व्हीकल थ्री है, ठीक है, रेफरेंस वेरिएबल, रेफरेंस भी क्या है, पेरेंट क्लास है, व्हीकल है, एंड ऑब्जेक्ट भी किसका क्रिएट कर रहा है, पेरेंट का ही व्हीकल का। तो क्या हमारा व्हीकल थ्री जो है, थ्री व्हीकल थ्री ऑब्जेक्ट है, क्या इंस्टेंस है ऑडी का, तो ये नहीं है, तो यहाँ पे रिटर्न फॉल्स रिटर्न कर देगा। उसी तरीके से जो ऑब्जेक्ट आपका व्हीकल थ्री ऑब्जेक्ट है, क्या हमारा BMW का इंस्टेंस है, नहीं, तो ये भी फॉल्स रिटर्न कर देगा। एंड लास्ट लाइन जो कि vehicle three of instance of vehicle, तो यस ये ट्रू रिटर्न कर देगा। इसी चीज़ को चलो अब हम एग्जीक्यूट करके आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से हमारा जो आउटपुट था एक्सपेक्टेड आउटपुट है कि नहीं। तो गाइस देखो यहाँ पे एक्सपेक्टेड आउटपुट व्हीकल वन जो है, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो व्हीकल वन हमारा इंस्टेंस ऑफ ऑडी है, ये ट्रू रिटर्न कर दे रहा है, ठीक है। उसी तरीके से vehicle one is the instance of BMW, तो यह फॉल्स रिटर्न कर दे रहा है क्योंकि व्हीकल वन हमारा इंस्टेंस नहीं है बीएमडब्ल्यू का, ओके। उसी तरीके से अगर आप देखोगे तो vehicle three sorry vehicle one is the instance of vehicle, तो ट्रू रिटर्न कर दे रहा है, ठीक है, क्योंकि ये पेरेंट है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे vehicle two is the instance of Audi, vehicle two क्या है हमारा इंस्टेंस ऑफ ऑडी है, नहीं है, बीएमडब्ल्यू का इंस्टेंस है, तो ये हमारा फर्स्ट में फॉल्स रिटर्न कर दे रहा है, vehicle two is the instance of BMW true return कर दे रहा है, and vehicle two is the instance of vehicle जो कि ट्रू रिटर्न कर रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ पे व्हीकल थ्री के लिए उसी तरीके से देख लो, तो व्हीकल थ्री किसका, व्हीकल थ्री ऑब्जेक्ट जो है किसका इंस्टेंस है, व्हीकल का, ठीक है, ना ऑडी का ना बीएमडब्ल्यू का, तो देखो दोनों केस में फॉल्स रिटर्न कर रहा है एंड लास्ट में ये ट्रू रिटर्न कर दे रहा है। तो होप सो गाइस इस वीडियो से आपको instance to instance of operator क्या होता है और क्यों यूज करते हैं, ठीक है, समझ में आया होगा। देखो थ्योरी पार्ट आपको याद करने की जरूरत नहीं है गाइस, ठीक है, कितना भी आप याद करोगे सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीने बाद आप भूल जाओगे। तो बेस्ट प्रैक्टिस ये होता है कि आप इस कोड को प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। जब कोड को प्रैक्टिस करोगे इस तरीके से लिख के ना, तो ये चीज़ें माइंड में हमेशा छप जाती है एक इमेज की तरह। तो आपको कोड को प्रैक्टिस करना है, ना कि थ्योरी पार्ट याद रखना है। तो थ्योरी पार्ट जो आपको आप गूगल करोगे, ठीक है, आप रिवीजन करना चाहते हो या चैट जीपीटी पे डालो तो आपको मिल जाएगा। थ्योरी पार्ट का इशू नहीं है, बट आपको कोड प्रैक्टिस जरूर करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में गाइस हम लोग बात करेंगे इससे रिलेटेड एक क्वेरी, एक कोड पूछा गया था जेपी मॉर्गन में, उस क्वेश्चन के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो होप सो गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना, and thank you so much, thanks for watching.